Immortal Ashwatthama. अब सच बोलूं तो इनके ऊपर आए न्यूज पे भरोसा कोई तब ही कर पाएगा जब एक्चुअल में इसका ट्रेलर या टीजर आएगा, क्योंकि अनाउंसमेंट से अब तक इसके इतने सारे अलग अलग न्यूज आ चुके हैं कि समझ ही नहीं आ रहा है कि, कि कौन सा न्यूज सच है, कौन सा झूठ और कौन सा अफवाह है। और ऐसे न्यूज एंड अपडेट हर चार से छह महीनों के बीच में आता ही रहता है। कभी ये खबर आती है कि बजट के कारण इसके प्रोड्यूसर्स चेंज हो गए, जिसके बाद स्क्रिप्ट में रीवर्क किया जा रहा है। फिर कभी ये न्यूज आता है कि एक्ट्रेस को बदला गया, देन अगेन प्रोड्यूसर के चेंज होने की खबर आई, और फिर हद तो तब हुई जब इसके लीड एक्टर vikkykaushal के भी हटने की खबर आई। और सबसे बड़ी बात, अभी भी इसकी कोई कंफर्म न्यूज आउट नहीं हुई है कि vikkykaushal इस फिल्म में ऐसे लीड रहेंगे या उन्हें किसी और हीरो से रिप्लेस कर दिया जाएगा। हालांकि इसमें से काफी बात सच भी हुई है और कुछ बिल्कुल नहीं, मगर अब कुछ दिनों से ऐसी न्यूज सर्कुलेट हो रही है कि फाइनली अब तक के सारे इश्यूज सॉल्व हो चुके हैं, बजट के लिए हर कोई एग्री कर चुका है, कास्टिंग फाइनल हो चुकी है एंड फ्रॉम नाउ इससे रिलेटेड बस इसके प्रोग्रेस की ही खबर सुनने मिलने वाली है, न कि इसके हर्डल्स की। तो क्या है ये updates, क्या ये न्यूज जो अभी आउट हुआ है उसका सोर्स कितना ऑथेंटिक है, इन सारी बातों की चर्चा आज हम इस वीडियो में करेंगे दोस्तों। मगर आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल में नए हैं या अगर पुराने भी हो पर किसी रीजन से आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई प्लीज कर लें। नॉर्मली मैं लोगों से अपील तो नहीं करता हूं, मगर व्यूअर्स और सब्सक्राइबर्स के बीच में गैप बहुत ही ज्यादा होने के कारण कभी-कभी थोड़ा ऐसा रिक्वेस्ट करना पड़ता है। सो बढ़ते हैं आगे और शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। मैं हूं आपका होस्ट प्रणय और आप देख रहे हैं Super Pop Culture. तो सबसे पहले मैं बता दूं कि जब इसका ये न्यूज आउट हुआ था तब बहुत से लोगों ने मुझे मेरे इनबॉक्स पे मैसेज किया था, कुछ लोगों ने मुझे टैग किया, बट सिंस इससे पहले भी ऐसे बहुत से न्यूज आउट हो चुके थे जो बस न्यूज तक ही सीमित थे, तो मैंने थोड़ा टाइम लेना उचित समझा। और साथ ही मैंने मेरे कुछ फ्रेंड्स जो अभी भी अलग-अलग वीएफएक्स स्टूडियोज में काम करते हैं उनसे मैंने कुछ न्यूज को कंफर्म किया, जिसके बाद ही मुझे लगा कि यस मे बी अब फाइनली एक्चुअल में कुछ होने जा रहा है। और हाल ही में updates में सबसे बड़ा और इंपॉर्टेंट अपडेट निकला इसका बजट, जो है अराउंड 600 करोड़ का। अब देखा जाए तो ये बहुत ही बड़ा अमाउंट है और तब तो ये और भी बड़ा लगने लगता है जब इसकी कास्टिंग को देखें, जो इंडिया में बाकी स्टार्स के कंपेयर में बहुत ही सस्ते हैं और प्रभास से तो दूर दूर तक कंपेयर भी नहीं किया जा सकता है। आई मीन फिल्म मेकर तो एक प्रभास के बदले 8 से 10 vikkykaushal भी हायर कर सकते हैं। सो हो सकता है इस फिल्म के कास्टिंग के लिए मैक्सिमम 50 करोड़ ही लगे होंगे, जिसके बाद बचता है लगभग 550 करोड़ रुपए, जिसे यूज किया जाएगा शूटिंग, वीएफएक्स और दूसरे टेक्निकल चीजों के लिए। और अगर ये चीज सच हुई तो किसी भी फिल्म को परफेक्ट फिल्म बनाने के लिए इतना बजट मोर देन इनफ है। बट यहाँ एक छोटा सा ट्विस्ट है कि ये तो रिवील कर दिया गया है कि इसका बजट 600 करोड़ है, मगर ये अब तक नहीं बताया गया है कि ये केवल एक पार्ट के लिए होगा या पूरे तीन पार्ट के लिए, क्योंकि Immortal Ashwatthama एक सिंगल मूवी नहीं बल्कि एक ट्रियोलॉजी होने वाली है। तो इसके हिसाब से एक फिल्म का बजट 150 करोड़ हो सकता है, जो मामला को थोड़ा टाइट बनाता है। बट स्टिल अभी भी बजट से रिलेटेड ज्यादा कुछ रिवील नहीं हुआ है, तो अभी इस पे कुछ नहीं कहा जा सकता। मगर इसे अगर लार्जर देन लाइफ टाइप की फिल्म बनानी है जो कि एक्चुअली इसका कॉन्सेप्ट डिमांड करता है, तो कम से कम 250 करोड़ ही इस फिल्म के साथ न्याय कर पाएगा। तो है वैसे मोस्ट ऑफ द केस में ऐसा होता है कि शुरू में तो बजट अच्छा ही रखा जाता है और सबसे ज्यादा मेहनत भी उसी में ही किया जाता है, क्योंकि अगर पहली फिल्म अच्छी रही तो दूसरी और तीसरी फिल्म तो बाय डिफॉल्ट चल ही जाती है। ब्रह्मास्त्र के साथ भी कुछ कुछ वैसा ही हुआ, जिसके ट्रियोलॉजी के लिए भी इतने ही रिजर्व रखे गए थे, जिसे पार्ट वन के सक्सेस के बाद अब उसे बढ़ाने की बातें चल रही है। खैर वैसे बजट के अलावा अगर इस फिल्म के दूसरे डिपार्टमेंट की बात करें तो ऐसा सुनने में आ रहा है कि फिल्म के प्री प्रोडक्शन का काम ऑलरेडी हो चुका है और फाइनली अब 6 जुलाई को इसकी शूटिंग शुरू हो जाएगी, और जिसे बहुत सी इंटरटेनमेंट मीडिया हाउस कंफर्म भी बता रही है। और न केवल डेट्स बल्कि प्लेसेस भी किया जा चुका है, जिसके हिसाब से कजाकिस्तान में 65 डेज की शूटिंग चलेगी और 26 डेज की शूटिंग दुबई में, और बाकी शूटिंग्स कुछ इंडियन लोकेशंस में प्लान है। शूटिंग लोकेशंस के साथ साथ सिनेमेटोग्राफर का भी नाम सामने आ रहा है, जो होने वाले हैं एक जापानी सिनेमेटोग्राफर जिनका नाम है टेट्सुयो नगाटे, जो अगर इस फिल्म के लिए कंफर्म है तो ये उनकी दूसरी इंडियन फिल्म होगी। उनकी पहली फिल्म धाकड़ थी, जिसका कलेक्शन देखकर तो उन्हें 100% धक्का जरूर लगा होगा, मगर पर्सनली उनके काम की तारीफ लोगों ने काफी किया। और Immortal Ashwatthama जैसे कॉन्सेप्ट के लिए तो शायद इन्हें अब तक का सबसे बेस्ट काम करना होगा, तभी तो मजा आएगा। इन सब के बाद फाइनली अब अगर वीएफएक्स स्टूडियो की बात करें, जिसके ऊपर भी आजकल लोगों की नजरें रहती हैं। आई मीन लिटरली पहले लोग एक्टर, एक्ट्रेस, डायरेक्टर या राइटर की ही बात करते थे, बट अब लोग ये भी जानने की कोशिश करते हैं कि भाई फिल्म के लिए वीएफएक्स स्टूडियो कौन सी होगी। ऑल्दो किसी भी फिल्म के लिए एक नहीं बल्कि मल्टीपल स्टूडियोज इन्वॉल्व रहते हैं, बट प्राइमरी स्टूडियो तो एक ही रहता है, देन वो ही दूसरे स्टूडियोज को काम असाइन करता है। सेम Immortal Ashwatthama के लिए भी हुआ था, जिसका जिम्मा पहले जियो स्टूडियो ने संभाला हुआ था, जो टेक्निकली 100% वीएफएक्स स्टूडियो तो नहीं है, मगर काम वहीं से असाइन होता। पर अब इतने उथल पुथल के बाद ये सुनने में आ रहा है कि जियो स्टूडियो अब इसका प्राइमरी स्टूडियो नहीं होने वाला है। मीन्स इसका सीधा मतलब यही है कि इस फिल्म में आदि पुरुष जैसा कोई ब्लंडर हुआ तो उसका इल्जाम इधर ना लगा देना। बट एनीवेज अगर ऐसी किसी फिल्म के लिए इंडिया में किसी वीएफएक्स स्टूडियो पे भरोसा करना ही है तो शायद रेड चिली से बेटर और कुछ भी नहीं हो सकता है। पर सिनेमेटोग्राफर की तरह स्टूडियो भी अगर बाहर के ही रखना है तो भाई पूरी दुनिया का दरवाजा खुला है, बस पैसा फेंको और तमाशा देखो। सो ओवरऑल ये प्रोजेक्ट फिलहाल एक ऐसा सर्कस बन चुका है जिसमें बस खींचतान ही जारी है। Now just hoping कि ये सारी चीजों का अब बस अंत हो, और इतने दिनों से लोग जो ये दो पोस्टर देख देख कर थक चुके हैं उन्हें उसके अलावा भी कुछ और देखने मिले। वैसे पर्सनली मैं भी बस यही दोनों इमेज को यूज कर करके पक चुका हूँ। सो डेफिनेटली मैं भी डेस्परेटली वेट कर रहा हूँ कि एटलीस्ट इन लोग टीजर या ट्रेलर तो लॉन्च करें। खैर वैसे आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो भाई लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, और हाँ सब्सक्राइब तो बनता ही है। सो आज के लिए फिलहाल इतना ही दोस्तों, मिलते हैं जल्द ही ऐसे किसी अपडेट या टॉपिक के साथ। तब तक के लिए tata bye bye and take care.